हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Unlock GS Academy के एक नए इनिशिएटिव PRELIMS का ब्रह्मास्त्र सीरीज में, जिसमें हमारा उद्देश्य है पिछले 10 वर्षों में आए हुए UPSC PRELIMS PYQs पर डिस्कशन करना। इस कड़ी में हमने पिछले पाँच SESSION में 2013 के जो PYQs थे उन पर चर्चा की थी। अब SESSION 6 को हम शुरू करते हैं। इस सीरीज में हमारा उद्देश्य है कि हम क्वेश्चंस के अप्रोच को समझें, साथ ही समझें कि एग्जामिनर किस एक्सपेक्टेशंस के साथ हमसे वो क्वेश्चन पूछ रहा है, क्या एग्जामिनर चाहता है हमसे पूछना, किस तरह का रैशनल है उन क्वेश्चन के पीछे, क्या वो करंट से लिंक्ड है या फिर वो स्टेटिक के क्वेश्चन है प्योरली। और इस तरह से इस फाइनली इस सीरीज में हम डायरेक्टली और इनडायरेक्टली 1500 से अधिक जीएस टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे। चलिए चर्चा शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर 51 है। इससे पहले क्वेश्चन हम प्रीवियस SESSION में कंप्लीट कर चुके हैं। 2013 के UPSC PRELIMS PYQs का क्वेश्चन 51 है। The parliamentary committee on public accounts के बारे में क्वेश्चन है, लोक लेखा की संसदीय समिति। इसमें तीन स्टेटमेंट पूछे गए हैं। ये क्वेश्चन पूछा गया था, इसका कारण था कि आपको पता होगा कोल स्कैम हुआ था। कोल स्कैम हुआ था 2012-13 के आसपास, और इस समय पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने एग्जामिन की थी कैग रिपोर्ट्स को, जो कंट्रोलर ऑडिटर जनरल है उसकी रिपोर्ट्स को, कोल एलोकेशन पे जो रिपोर्ट्स थी उनको एग्जामिन करने थे, और काफी न्यूज में रही थी पब्लिक अकाउंट्स कमेटी, इस वजह से ये क्वेश्चन फॉर्म किया गया। लोक लेखा की संसदीय समिति कहा जाता है parliamentary committee on public accounts को। इसमें तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं, जिसमें कहा गया है पहला स्टेटमेंट है लोकसभा के अधिकतम 25 सदस्यों से गठित होती है, दूसरा है सरकार के विनियोग और वित्त लेखाओं की जाँच करती है, और तीसरा है भारत के नियंत्रक महालेखा परीक्षक की रिपोर्ट की जाँच करती है। तीसरा स्टेटमेंट अभी हमने देखा ही था कि किस लिए ये एक्चुअली क्वेश्चन पूछा गया था, ये हेडलाइन में ही लिखा हुआ था कि क्या रिपोर्ट की जाँच करने के लिए पब्लिक अकाउंट्स कमेटी है। तीसरा जो स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, सरकार के विनियोग और वित्त लेखाओं की भी जाँच करती है पब्लिक अकाउंट कमेटी, बिल्कुल सही है, लेकिन ये स्टेटमेंट बिल्कुल गलत है कि 25 सदस्यों तक गठित होती है। इसका जो सही आंसर निकल के आएगा वो है बी, केवल 2 और 3। पब्लिक अकाउंट कमेटी की अगर हम बात करें तो पब्लिक अकाउंट कमेटी अगर भारत में हम देखें तो भारत में जो फाइनेंशियल कमेटीज है पार्लियामेंट की, वो तीन कमेटी है। उनमें से एक है पब्लिक अकाउंट कमेटी, दूसरी है एस्टीमेट कमेटी आकलन समिति, और तीसरी है कमेटी ऑन पब्लिक अंडरटेकिंग्स। इस तरह से तीन कमेटियाँ हैं जो इंपॉर्टेंट कमेटी हैं फाइनेंशियल फाइनेंस से रिलेटेड पार्लियामेंट कमेटी है। उसमें से पब्लिक अकाउंट कमेटी की अगर हम बात करें, संसदीय लेखा समिति, तो पब्लिक अकाउंट कमेटी आई थी 1921 में। 1921 में किससे आई थी? गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1919, जिसको कि कहा जाता है मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म के तहत, मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड जो एक्ट आया था उसके तहत। और उसके बाद से इसको हर साल बनाया जाता है। रूल नंबर 308 है लोकसभा का, जिसके अंतर्गत ये फॉर्म होती है। इस कमेटी के कुछ पैरामीटर्स दिए गए जिसमें कहा गया है कि इसमें 22 सदस्य होंगे, और 22 सदस्यों में से 15 सदस्य होंगे लोकसभा से, और जो 7 सदस्य होंगे ये 7 सदस्य होंगे राज्यसभा से, और इनको चुना जाएगा पार्लियामेंट में से किसके द्वारा?
आनुपातिक प्रतिनिधित्व, प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के द्वारा, सिंगल ट्रांसफरेबल वोट के द्वारा, एकल संक्रमणीय मत के द्वारा चुना जाएगा और कोई भी मिनिस्टर इसका सदस्य नहीं होगा। दूसरी चीज, इसके जो चेयरमैन को चूज किया जाता है, चेयरमैन को कौन चुनेगा? चेयरमैन को चुनेगा स्पीकर ऑफ लोकसभा। लोकसभा के जो स्पीकर है वो इसके चेयरमैन को चूज करेंगे। और अब तक जो 1967 के बाद से एक नया नवाक्रम शुरू किया गया, नवाचार शुरू किया गया, जिसमें कहा गया कि विपक्ष का जो सदस्य होगा वो इसका मेंबर होगा, विपक्ष ऑपोजिशन का। और एक साल का इसका टर्म होता है, वन ईयर का टर्म होता है पब्लिक अकाउंट कमेटी का। एग्जामिन क्या करती है पब्लिक अकाउंट कमेटी? तो कैग की रिपोर्ट को एग्जामिन करती है सबसे पहले तो। कैग की जो रिपोर्ट्स होती हैं, कैग तीन रिपोर्ट निकालता है, उनको एग्जामिन करती है। साथ ही अप्रोप्रिएशन अकाउंट होते हैं सरकार के, उसको चेक करती है सेंट्रल गवर्नमेंट के। फाइनेंशियल जो अकाउंट होते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के, उनको चेक करती है। इस तरह से इसका सही आंसर है वो है सरकार के विनियोग वित्तीय लेखाओं की जाँच करती है, अप्रोप्रिएशन और फाइनेंस अकाउंट को चेक करती है और कैग रिपोर्ट की जाँच करती है। केवल दो और तीन। और ये सही नहीं है, पच्चीस सदस्य नहीं होते, बाईस सदस्य होते हैं, पंद्रह प्लस सात, पंद्रह लोकसभा से सात राज्यसभा से। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टी टू, निम्नलिखित भक्ति संतों पर विचार कीजिए। तीन भक्ति संतों के नाम दिए गए हैं, त्यागराज, दादू दयाल, गुरु नानक देव। इनमें से पूछा गया है कि इनमें से कौन उस समय उपदेश देता था, देते थे जब लोधी वंश का पतन हुआ और बाबर सत्तारूढ़ हुआ। Who among the above was were preaching when the Lodi dynasty fell and Babur took over. हमें यह पता है कि बाबर 1526 में आता है, 1526 में, तो हमें ये देखना है कि इसके आसपास कौन से भक्ति संत इस समय हुए थे। अगर हम बात करें त्यागराज की, त्यागराज की, तो त्यागराज ये हुए थे 1767 से, इनका जो टाइम फ्रेम था वो 1767 से 1847 के बीच में, और ये कर्नाटिक म्यूजिक से रिलेटेड थे, कर्नाटक जो संगीत है उससे रिलेटेड थे, वोकलिस्ट थे, कंपोजर थे। और तीन लोग और थे, त्यागराज, साथ में एक है श्यामा शास्त्री और एक थे मुत्तु स्वामी दीक्षितार। इन तीनों को मिला के बोला जाता था ट्रिनिटी ऑफ कर्नाटक म्यूजिक, त्रिमूर्ति कहा सकता है, कर्नाटक संगीत की त्रिमूर्ति, ट्रिनिटी ऑफ कर्नाटक म्यूजिक। दूसरे जो थे दादू दयाल, दादू दयाल के बारे में कहा जाता है कि इनका जो टाइम फ्रेम था वो था 1554 से 1603 तक, और ये कवि थे, संत, संत थे और गुजरात से बिलोंग करते थे। फिर इन्होंने दादू पंथ की भी स्थापना की थी, दादू पंथ, जो कि इन्होंने की थी कहां पर? नारायणा जयपुर में, नारायणा जयपुर राजस्थान।
गुरु नानक देव की बात करें तो गुरु नानक देव का जो टाइम फ्रेम है वो है 1469 से लेके पंद्रह तक। और सिख धर्म को के जनक माना जाता है गुरुदेव को। ननकाना साहिब पाकिस्तान, जो भी कि वर्तमान पाकिस्तान में, वहाँ पर इनका जन्म हुआ था। तो बाबर जब भारत में आया था या लोधी वंश का पतन हुआ था, उस समय केवल गुरु नानक देव थे जो उस समय भक्ति संत थे और उपदेश देते थे। तो इसका जो सही आंसर है वो है केवल दो। इस तरह के क्वेश्चन में यूपीएससी आपको कंफ्यूज करना चाहता है, बिल्कुल करना चाहता है, लेकिन अगर आपको बिल्कुल भी इसका अंदाजा नहीं हो, लेकिन अगर आप लगा सकते हैं, क्योंकि त्यागराज के बारे में पढ़ा आपने होगा कर्नाटक संगीत के बारे में, और त्यागराज काफी रिसेंट है, त्यागराज उस समय के नहीं है, त्यागराज उस समय से लगभग माना जाए तो 300 साल के बाद के हैं। तो त्यागराज के बारे में अगर आप एलिमिनेट कर सकते तो भी इसके आंसर में आप फिफ्टी फिफ्टी पहुँच सकते हैं, क्योंकि बी त्यागराज को एलिमिनेट करने के बाद भी ए और डी एलिमिनेट हो जाएगा, ऑप्शन बचते हैं बी और सी। तो अगर इसमें आपको श्योरिटी है तो इस, इस तरह के क्वेश्चन आप बिल्कुल रिस्क ले सकते हो। और फिफ्टी परसेंट जहाँ पे प्रोबेबिलिटी है वहाँ तो रिस्क लेना पड़ेगा भी आपको। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, पारितंत्र में खाद्य श्रृंखलाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस प्रकार के जीव अपघटक जीव कहलाते हैं? With reference to food chains in ecosystem, which of the following kind of organism is are known as decomposer organism? ये जो फूड चेन है उसमें इन तीन ऑप्शंस में से किसको अपघटक जीव या डीकम्पोजर के रूप में माना जाता है, जाना जाता है। फूड चेन की अगर हम बात करें तो दो तरह की फूड चेन होती है। एक होती है ग्रेजिंग फूड चेन, जिसको शाकवर्ती, हिंदी में शाकवर्ती बोला जाता है, और एक होती है डिट्रिटस, जिसको कहा जाता है अपरद food chain. Grazing food chain शुरू होती है, इसकी चेन इस तरह से होती है, प्लांट जो कि एक प्रोड्यूसर के रूप में होता है, फिर प्राइमरी कंज्यूमर होते हैं कैटरपिलर वगैरह, उसके बाद माउस हो गया या स्नेक हो गया जो कि कार्निवोर है, सेकेंडरी कंज्यूमर जिसको बोला जाता है, फिर टर्शरी कंज्यूमर आ जाते हैं, इस तरह से चलती है। लेकिन जो डिट्रिटस फूड चेन है, अपरद जो खाद्य श्रृंखला है, ये चालू होती है जो कार्बनिक पदार्थ होता है इन पर्टिकुलर डेड मटेरियल का, मृत पदार्थ होता है, कार्बनिक पदार्थ, जो ऑर्गेनिक मैटर होता है डेड और डिके प्लांट्स का, एनिमल्स का, इन इनसे शुरू होती है और इसको बोलते हैं डिट्रीवोर्स, डिकम्पोजर्स, ओजर्स। तो डिट्रिटस, और इसमें जो मेनली काम करते हैं वो है फंजी, बैक्टीरिया, लेकिन वायरस नहीं होते। अगर हम इक्वेटिक इकोसिस्टम की बात करें तो इक्वेटिक इकोसिस्टम में जो एक्वेटिक इकोसिस्टम होता है, जलीय पारिस्थितिकी तंत्र, उसमें जो मेजर एनर्जी फ्लो होता है वो होता है ग्रेजिंग फूड चेन के द्वारा। लेकिन अगर हम बात करें टेरेस्ट्रियल, जो पारिस्थितिकी टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम जो होता है, उसमें जो मेन एनर्जी फ्लो होता है वो होता है डिट्रिटस फूड चेन में, अपरद इसमें खाद्य श्रृंखला में। इसलिए इसका जो सही आंसर निकल के आएगा वो वायरस नहीं होगा, एक को आप काट सकते हैं, विषाणु नहीं होगा, कवक होगा, जीवाणु होगा, फंजी और बैक्टीरिया होंगे, और केवल आंसर आएगा केवल दो और तीन। वायरस की अगर हम बात करें तो वायरस क्या होते हैं जनरली?
ये डोरमेंट लाइफ जीतते हैं, एक निष्क्रिय लाइफ जीते हैं, डोरमेंट लाइफ जीते हैं। और ये एक्टिव कब होते हैं? मेटाबॉलिकली इनएक्टिव रहते हैं जनरली ये, लेकिन ये जब होस्ट बॉडी में आते हैं तो ये एक्टिव होते हैं। और होस्ट बॉडी में आके ये इन्वेड करते हैं, उसके न्यूक्लियस को कैरी करते हैं, उनके न्यूक्लियस को यूज़ करते हैं ताकि ये अपनी प्रोसेस को कैरी कर सकें। वहीं पर बात करें बैक्टीरिया फंजी की, तो ये डिग्रेड करते हैं बैक्टीरिया और जो फंजी होते हैं ये डिग्रेड करते हैं उसको, डिट्रिटस को, जो अपरद होता है उसको, और उसको सिंपलर इनऑर्गेनिक सब्सटेंस में, जिसको कैटाबॉलिज्म प्रोसेस कहा जाता है। उसके बाद फाइनली ये ह्यूमिफिकेशन करते हैं, जिससे ह्यूमस का निर्माण करते हैं। इसलिए इसका जो सही आंसर है कि अब अपघटक जीव कौन होते हैं इसमें खाद्य श्रृंखला में, वो वायरस नहीं होते, फंजी और बैक्टीरिया होते हैं, केवल दो और तीन। इसमें से भी अगर आपको वायरस पता होता तो इसको भी आराम से एलिमिनेट किया जा सकता है। एक को आप एलिमिनेट करोगे तो भी आंसर आपका निकल के बी दो और तीन आ जाएगा। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर 54, संसार के सर्वाधिक महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र उन क्षेत्रों में पाए जाते हैं जहाँ, चार ऑप्शन दिए हैं और उसमें कहा गया है, इसमें क्वेश्चन पूछा गया है कि जो दुनिया के सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट फिशिंग ग्राउंड है, जहाँ पे ज्यादा फिशिंग होती है, वो ऐसे कौन से रीजन है, पर्टिकुलर कुछ रीजन है जहाँ पर एक जैसी चीजें हैं मुहैया होती हैं, वहाँ पर पाए जाते हैं, और वो ऐसा क्या पर्टिकुलर प्रोसेस है जिस कारण से वहीं पर फिशिंग ग्राउंड सबसे ज्यादा मिलते हैं। इसमें चार स्टेटमेंट दिए गए। एक कहा गया कोस्ट और सदा शीत वायुमंडलीय धाराएँ, warm and cold atmospheric currents meet. दूसरा है नदियाँ सागरों में प्रचुर मात्रा में ताजा जल प्रवाहित करती हैं। तीसरा है कोस्ट और शीत सागरीय धाराएँ मिलती हैं, warm and cold oceanic currents meet. और डी है महाद्वीपीय शेल्फ तरंगित है, कॉन्टिनेंटल शेल्फ इज अनडुलेटिंग। अगर आप देखें तो इंपॉर्टेंट जो फिशिंग ग्राउंड मिलते हैं, इसीलिए यहाँ पर दो स्टेटमेंट आप देखेंगे एक जैसे लगेंगे, ए और सी, जिसमें बात की गई है simple warm and cold currents की, लेकिन यहाँ एटमॉस्फेरिक करंट की बात की जा रही है, यहाँ पे ओशनिक करंट्स की बात की जा रही है। इसका जो सही आंसर है वो है सी। इसका कारण है जहाँ पर भी कोल्ड और वार्म करंट्स मिलती हैं, जो कि जलधारा मिलती हैं, ठंडी और गर्म जलधारा मिलती हैं, वहाँ पर क्या होता है, प्लैंकटन्स जो होते हैं इनकी पॉपुलेशन बढ़ जाती है, और प्लैंकटन्स की पॉपुलेशन बढ़ जाती है तो फिशेज की पॉपुलेशन बढ़ जाती है, मछलियों की तादाद बढ़ जाती है, और ऐसे में ये अच्छे फिशिंग ग्राउंड बन जाते हैं, इंपॉर्टेंट फिशिंग ग्राउंड बन जाते हैं ये वाले रीजन जहाँ पे वार्म एंड ओशन करंट्स मिलती हैं। और ये शैलो वाटर होता है, छिछला जल होता है, जल पास भी होता है लैंड के। तो अगर हम इस तरह से देखें तो जापान से ये वाला रीजन है, ये महत्वपूर्ण मत्स्य क्षेत्र है। यहाँ पर क्यों मत्स्य क्षेत्र है? क्योंकि क्योरोसियो करंट जो है, जो कि वार्म करंट है, गर्म जलधारा है, ये मिलती है ओयासियो से और कमचटका करंट से, जो कि ओयासियो इधर से आती है, कमचटका पेनिनसुला से कमचटका करंट आती है, जो कि कोल्ड करंट है। उसी तरह से अगर हम देखें न्यू फाउंडलैंड के आसपास जो नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट है, ये नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट, ये गर्म जलधारा है और ये मिलती है लेब्राडोर की जो ठंडी जलधारा है उससे। तो इस वाले रीजन में, ये वाला न्यूफाउंडलैंड वाला रीजन है। एक आइसलैंड सी वाला जो रीजन है जहाँ पर नॉर्थ अटलांटिक ड्रिफ्ट जो कि गर्म जलधारा है जो मिलती है ईस्टर्न ग्रीनलैंड से, ये वाला रीजन जो आता है ईस्टर्न ग्रीनलैंड वाला, तो यहाँ पर भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट फिशिंग ग्राउंड है। इस तरह से कई जगह जहाँ पर गर्म जलधारा ठंडी जलधारा से मिलती है वो अपने आप में एक फिशिंग ग्राउंड होने के लिए जगह उपलब्ध कराती है। इस तरह से इसका सही आंसर है वो है warm and cold oceanic currents meet. इसीलिए यूपीएससी ने warm and cold atmospheric current का जो एक ऑप्शन है ये बनाया गया है कंफ्यूज करने के लिए लोगों को। इस तरह से क्वेश्चन पढ़ना और देखना जो बहुत जरूरी है प्रीवियस ईयर के, कि आपको पता लग सके कि यूपीएससी किस तरह से आपको कहीं कंफ्यूज कर सकता है या आपको एक तरह से डिच कर सकता है, और वो बहुत जरूरी है एग्जाम में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55, निम्नलिखित में से कौन सी विषुवतीय वनों की अद्वितीय विशेषता है? Which of the following is are unique characteristics. यहाँ पर पूछा गया बिल्कुल यूनिक कैरेक्टरिस्टिक्स के बारे में पूछा गया, किसकी? इक्वेटोरियल फॉरेस्ट की, जो विषुवतीय बने। अब आपको पता होना चाहिए इक्वेटोरियल फॉरेस्ट कहाँ होंगे, इक्वेटर के आसपास। तो अगर ये जीरो डिग्री हम मान लें, ट्वेंटी थ्री, ट्वेंटी थ्री, ये वाला जो रीजन हो गया इक्वेटोरियल फॉरेस्ट, तो ये वाला रीजन इक्वेटोरियल फॉरेस्ट। अब इस रीजन में सबसे ज्यादा क्या होगा, अद्वितीय विशेषता क्या होगी, आप खुद ही देखिए। ऊँचे घने वृक्षों की विद्यमानता जिनके किरीट निरंतर वितान बनते हों। अब इस तरह की एक तो यूपीएससी हिंदी देता है कि हिंदी की भी हिंदी हो जाती है। Presence of tall closely set trees with crowns forming a continuous canopy, ठीक है। दूसरा है बहुत सी जातियों का सहअस्तित्व, coexistence of a large number of species. और तीसरा है अधिपादपों की अधिपादपों की असंख्य किस्मों की विद्यमानता हो, presence of numerous varieties of epiphytes. आपको पता है विषुवतीय वाला जो रीजन है यहाँ पर सनलाइट काफी ज्यादा रहती है साल भर, सनलाइट काफी ज्यादा रहती है, बरसात ऑलमोस्ट डेली होती है। तो ऐसे में क्या होता है, ऊँचे घने वृक्षों की विद्यमानता तो बिल्कुल होती है, presence of tall closely set trees होते हैं, crowns forming a continuous canopy, जो पेड़ों के क्राउन्स होते हैं ये कंटिन्यूअस एक कैनोपी सी बना लेते हैं। उसका कारण क्या है, क्योंकि हर कोई पेड़, हर कोई प्रजाति किसी कंपटीशन में लगी रहती है कि उसे सनलाइट चाहिए, क्योंकि सनलाइट तो लिमिटेड है, और ऐसे में सब एक दूसरे से ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, तो ये एक कैनोपी से बन जाता है। साथ ही बहुत सी जातियों का सहअस्तित्व होता है, बिल्कुल सही है ये भी स्टेटमेंट। तीसरा है जो एपिफाइट्स हैं, अधिपादप जिनको बोलते हैं, इनकी असंख्य किस्म हो जाती है। इसका भी कारण यही है कि सनलाइट के लिए सनलाइट जब नहीं मिलती और यहाँ पर जो आपको हाई टेम्परेचर मिलता है और रेनफॉल काफी कंटिन्यूसली ग्रेट रेनफॉल मिलती है, पूरे साल रेनफॉल मिलती है, तो यहाँ पर जो प्रजाति होती है वो है एवरग्रीन फॉरेस्ट मेनली, सदाबहार जो वन होते हैं। तो ऐसे में अधिपादपों की संख्या बढ़ जाती है क्योंकि उनको भी सनलाइट चाहिए होती है, और इसीलिए काफी ज्यादा एपिफाइट्स की, और वो पेड़ों के सहारे या किसी तरीके से ऊपर बढ़ने की कोशिश करते हैं ताकि सनलाइट मिल सके, क्योंकि कंप्लीट कैनोपी होती है इस तरह से। इसी तरह के फॉरेस्ट को अमेजन जंगलों में बोलते हैं सेल्वाज।
तो इसका जो सही आंसर है वो है तीनों, A B C D one two three. इसमें आप देख सकते हैं इस तरह से एक कैनोपी होती है, कंटिन्यूअसली कैनोपी होती है बिल्कुल, और नीचे सनलाइट बिल्कुल नहीं पहुँचती, तो इसीलिए जो एपीफाइट्स हैं वो काफी ज्यादा ऊपर जाने की कोशिश करते हैं, जो एपीफाइट्स काफी ज्यादा मात्रा में मिलते हैं। और ये वाला रीजन जो है, ये वाला रीजन है जहाँ पे इक्वेटोरियल फॉरेस्ट मिलते हैं, इक्वेटर के आसपास का रीजन, जहाँ पे हाई टेम्परेचर होता है और रेनफॉल जो होती है वो काफी ज्यादा होती है, और साथ ही जो वनस्पति मिलती है वो है evergreen forest. Question number 56 है, निम्नलिखित में से कौन से पूंजीगत लेखा की रचना करते हैं? Which of the following constitute capital account. यहाँ पर बात पूछी जा रही है कैपिटल अकाउंट करंट अकाउंट के बारे में कि करंट अकाउंट जो चालू खाता होता है और कैपिटल अकाउंट पूंजीगत जो लेखा होता है अकाउंट, उसमें किस तरह से अंतर होता है। अगर हम देखें बैलेंस ऑफ पेमेंट में तो एक तरफ होता है करंट अकाउंट, एक तरफ होता है कैपिटल अकाउंट। करंट अकाउंट में देखे जाते हैं, करंट अकाउंट मेनली होता है जिसमें रिप्रेजेंट होता है कंट्री की नेट इनकम, एक पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम में कंट्री की जो नेट इनकम है वो देखी जाती है। तो इसमें विजिबल्स और इनविजिबल्स, दृश्य और अदृश्य के रूप में दो सेगमेंट होते हैं। विजिबल्स में आते हैं ट्रेड ऑफ गुड्स, जो भी गुड्स का ट्रेड होता है वो विजिबल्स में आता है, और इनविजिबल्स में आता है एस आई टी, सर्विसेज, जो सर्विसेज मुहैया कराते हैं, इनकम और ट्रांसफर्स। इसी तरह कैपिटल अकाउंट की बात करें तो कैपिटल अकाउंट में देखा जाता है net change of, net change of asset, परिसंपत्ति और लाइबिलिटीज, लाइबिलिटीज देनदारियों का जो नेट चेंज होता है वो रिकॉर्ड किया जाता है। तो इसमें तीन चीजें होती है, इन्वेस्टमेंट, लोन और बैंकिंग कैपिटल। इन्वेस्टमेंट की बात करें तो इसमें दो तरह के इन्वेस्टमेंट हो गए, foreign direct investment, foreign indirect investment या फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट जिसको बोलते हैं एफपीआई। इसी तरह से लोन्स की बात करें तो सोवरेन लोन हो गया, एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग्स हो गई। तो ये बन के करंट और कैपिटल अकाउंट बनते हैं। क्वेश्चन पूछा गया है इनमें से which of the following constitute capital account. Foreign loans obviously बात है, हमने अभी देखा कैपिटल अकाउंट को फॉर्म करते हैं, बिल्कुल करते हैं। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट करते हैं, बिल्कुल सही करते हैं। Portfolio investment, foreign portfolio FPI भी करते हैं, एफडीआई भी हो गया, विदेशी ऋण भी हो गया। बचता है प्राइवेट रेमिटेंसेज, निजी प्रेषित धन। रेमिटेंसेज, ट्रांसफर, इनकम की अगर हम बात करें तो ये आता है इनविजिबल में, इनविजिबल में, जो कि आता है करंट अकाउंट में, इसलिए तीसरा बिल्कुल भी नहीं होगा। और तीसरे को जैसे ही आप कट करोगे आंसर निकल के आ जाएगा 1 2 एंड 4। इतना ईजी है, लेकिन यूपीएससी है तो क्वेश्चन को थोड़ा घुमाएगा और यही हमें देखना है कि कहाँ हमें डिच किया जा रहा है, कहाँ हमें हमारे साथ एग्जामिनर क्या पूछना चाह रहा है। एक्चुअली एग्जामिनर केवल सिंपल सी चीज जानना चाह रहा है कि आप ये जानते हो प्राइवेट रेमिटेंसेज कैपिटल अकाउंट का पार्ट नहीं है, करंट अकाउंट का पार्ट है। और अगर आप केवल इतना सा जानते हो और चीज नहीं भी जानते हो, तीसरा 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 आंसर निकल के आ जाएगा 1 2 एंड 4 बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, निम्नलिखित ऐसे ऐतिहासिक स्थलों पर विचार कीजिए। Consider the following historical places. Ajanta caves, Lepakshi मंदिर, सांची स्तूप।
तीन जगहों के नाम दिए गए हैं और इसमें पूछा गया है कि इनमें से कौन से भित्ति चित्रकला, जिसको मूरल पेंटिंग्स बोलते हैं, इनके लिए जाने जाते हैं मूरल पेंटिंग्स के लिए। मूरल पेंटिंग्स की अगर हम बात करें भित्ति चित्रकला की, तो हमारे देश में कई जगह जैसे अजंता हो, चाहे एलोरा हो, बाघ पेंटिंग्स हो, सित्तन वसाल पेंटिंग हो तमिलनाडु में सित्तन वसाल, वहाँ पर ये मिलती है मूरल पेंटिंग्स। सांची के स्तूप की अगर हम बात करें तो सांची के स्तूप में जो मिलता है वो है स्कल्पचर्स और आर्किटेक्चर, अशोकन पिल्लर, स्तूप का डोम, इस तरह की चीजें। तो सांची का स्तूप इसमें बिल्कुल भी नहीं होगा। लेपाक्षी मंदिर में मूरल पेंटिंग्स मिलती हैं, अजंता की गुफा में मूरल पेंटिंग्स मिलती हैं। तो इसका सही आंसर निकल के आएगा वो है वन एंड टू, एक और दो ओनली। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है सांख्य के बारे में। सांख्य दर्शन के बारे में क्वेश्चन पूछा गया, क्वेश्चन नंबर 58 है। भारत में जो दार्शनिक विचार का इतिहास है इसके संबंध में सांख्य संप्रदाय से संबंधित निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। With reference to the history of philosophical thought of in India, consider the following statement regarding Sankhya school. Bharat में अगर हम देखें तो दर्शन के छह मेन दर्शनों की बात की गई है, छह स्कूल बताए गए, सिक्स थॉट्स ऑफ फिलोसफी, जिसमें एक है वैशेषिक, एक है न्याय, सांख्य, योगा, मीमांसा और एक बोलते हैं लेटर मीमांसा या उत्तर मीमांसा, जिसको वेदांत भी कहा जाता है। इस तरह से छह दर्शन की बात की जाती है। इन सबके जनक किसको बोला जाता है ये आप कमेंट करके जरूर बताइए मेरे को कमेंट में। सांख्य की अगर हम बात करें तो सांख्य दर्शन को एक तरीके से सांख्य दर्शन, सांख्य दर्शन की जो मेन कड़ी जिसको बोला जाता है वो है कपिल ऋषि। माना जाता है कि इनके द्वारा एक पुस्तक लिखी गई थी जिसका नाम था सांख्य सूत्र, और इससे माना जाता है कि इसका उद्भव सांख्य दर्शन का होता है। सांख्य दर्शन में सांख्य कई बार यूज किया जाता है गन्ना के रूप में, इसका मतलब मतलब निकाला जाता है, और दूसरा निकाला जाता है सांख्य का सम्यक ज्ञान के रूप में, कि सांख्य का मतलब होता है सम्यक ज्ञान, जिसमें पुरुष और प्रकृति के बीच में जो भिन्नता है इसका ज्ञान जिसको होता है सम्यक ज्ञान, उसको सांख्य दर्शन के रूप में माना गया है। इसी में एक ईश्वर कृष्ण हुए, इसी दर्शन में ईश्वर कृष्ण, जिन्होंने लिखी थी सांख्य कारिका, सांख्य कारिका, और ये भी काफी इंपॉर्टेंट बुक है सांख्य दर्शन की, सांख्य सूत्र के बाद सांख्य कारिका, जिसमें काफी अच्छे तरीके से इसको समझाया गया कि सांख्य दर्शन एक्चुअली क्या है, कि तत्व ज्ञान से मुक्ति की बात करता है। गीता में जो श्री कृष्ण अर्जुन को उपदेश देते हैं उसमें भी वो सांख्य का उपदेश देते हैं। साथ ही सांख्य दर्शन दो तरह के मोक्ष की बात करता है, जिसमें कहता है कि एक जीवन मुक्ति से मोक्ष होता है, जीवन मुक्ति, एक होता है विदेह मुक्ति से।
विदेह मुक्ति। जीवन मुक्ति में होता है मेनली कि संस्कार शेष रहते हैं, संबंध जो होता है शरीर से होता है, जिसमें शरीर जो होता है नष्ट हो जाता है, संस्कार उसके शेष रहते हैं। विदेह मुक्ति की जिसमें बात की जाती है, इसमें कहा जाता है संस्कार और शरीर दोनों ही नष्ट होते हैं। सांख्य दर्शन 25 तत्वों की बात करता है, 25, ये 25 तत्वों की बात करता है सांख्य दर्शन, जिनमें से दो जो मेन तत्व हैं पुरुष और प्रकृति, इनको काफी इंपॉर्टेंट मानता है। पुरुष को सांख्य दर्शन मानता है चेतन अवस्था में और प्रकृति को मानता है अचेतन अवस्था में, अनकॉन्शियस। ऐसे में यह क्वेश्चन पूछा गया है कि सांख्य पुनर्जन्म या आत्मा के आवागमन के सिद्धांत को स्वीकार नहीं करता है, बिल्कुल गलत है। सांख्य दर्शन जब कर्म की अवधारणा को स्वीकार करता है, सांख्य दर्शन पुनर्जन्म और आत्मा के आवागमन को सिद्धांत को स्वीकार करता है। दूसरा है सांख्य की मान्यता है कि आत्मज्ञान ही मोक्ष की ओर ले जाता है, ना कि कोई बाह्य प्रभाव अथवा कारक। बिल्कुल सही है। सांख्य दर्शन इसी तत्व ज्ञान की बात करता है, आत्मज्ञान की बात करता है, इसलिए इसका जो सही आंसर है वो है एक और दो दोनों, सॉरी बी, क्योंकि पहला तो गलत है, इसका आंसर केवल दो, बी। नेक्स्ट जो क्वेश्चन है, भारत के संदर्भ में संसदीय शासन प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन से सिद्धांत संस्थागत रूप में निहित है? In the context of India which of the following principles is are implied institutionally in the parliamentary government. Bharat के संदर्भ में संसदीय शासन प्रणाली में निम्नलिखित में से कौन सा सिद्धांत संस्थागत रूप में निहित है संसदीय शासन प्रणाली में? In the context of India which of the following principle is are implied institutionally in the parliamentary government. इसमें कहा गया, तीन स्टेटमेंट दिए गए। पहला स्टेटमेंट है मंत्रिमंडल के सदस्य संसद के सदस्य होते हैं, बिल्कुल सही है। Members of the cabinet are members of the parliament. इसका एक एक्सेप्शन है कि कुछ सदस्यों को छह महीने तक मंत्री बनाया जा सकता है बिना पार्लियामेंट के मेंबर हुए, और उसके बाद छह महीने के भीतर उनको एमपी बनना होगा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट। लेकिन इस एक्सेप्शन को यहाँ नहीं रखते हुए इसको सही मानेंगे। यहाँ पर एक्सेप्शन नहीं पूछा गया, इसमें सिंपल जनरल रूल पूछा गया, और जनरल रूल यही है members of the cabinet are members of the parliament. तो वहां पर एक्सेप्शन लगाने मत लग जाना, इस तरह के क्वेश्चन आ जाए तो। मंत्रिमंडल के सदस्य संसद के सदस्य होते हैं, बिल्कुल सही है। जब तक मंत्रियों को संसद का विश्वास प्राप्त रहता है तब तक ही वे अपने पदों पर बने रहते हैं, बिल्कुल सही है। तीसरा है राज्य का अध्यक्ष ही मंत्रिमंडल का अध्यक्ष होता है। इस क्वेश्चन को दोबारा से पढ़िए, cabinet is headed by the head of state. और इस क्वेश्चन को कई, इस स्टेटमेंट को कई लोग सही भी करके आए होंगे, लेकिन आप ये देखिए कैबिनेट कौन हेड कर रहा है, head of state. Head of state नहीं कैबिनेट को हेड करता, कैबिनेट को हेड करता है head of the government. Head of state होगा प्रेसिडेंट, कैबिनेट को हेड, हेड कौन करेगा, पीएम। पीएम कैबिनेट को चेयर करेगा, तो पीएम होता है हेड ऑफ द गवर्नमेंट, ना कि हेड ऑफ द स्टेट. इसीलिए तीसरा स्टेटमेंट गलत है, और तीसरे स्टेटमेंट को जैसे ही आप गलत करोगे आंसर निकल के आ जाएगा वन एंड टू, सिंपल। क्योंकि यहाँ पर सिंपल था है, ये देखा गया है यूपीएससी ने ये देखना चाहा है यहाँ पर कि आप कितना ज्यादा चीजों को बारीकी से देख रहे हो, बिटवीन द लाइंस कितना ज्यादा पढ़ रहे हो। Cabinet is headed by head of the state, head of the state सोच के आप तुरंत पीएम सोचोगे उस कंफ्यूजन में, और उस कंफ्यूजन में आप इसको भी सही करोगे, आंसर लगा के आओगे वन टू एंड थ्री, जो कि गलत होगा, नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड।
इसलिए एक एक शब्द को पढ़ने की, देखने की, उसको समझने की आदत डालिए, अभी से PYQs को देखिए, ताकि आप यूपीएससी को उस एग्ज़ाम को क्रैक कर पाए। और उसको क्रैक करने का और कोई तरीका नहीं, यूपीएससी के जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन है केवल उन्हीं तरीके से उसको क्रैक किया जा सकता है और कोई तरीका नहीं है। राज्य का अध्यक्ष ही मंत्रिमंडल का अध्यक्ष होता है। बस यहीं पे क्रैक था। ये तीसरा के स्टेटमेंट को जैसे ही आप गलत करोगे, अगर आपको ये दो भी नहीं आते ना, बस ये इसी को क्रैक करना था, आंसर निकल के आ जाता वन एंड टू ओनली। इसका जो सही आंसर है वो यही है, क्योंकि कैबिनेट को हेड करता है head of government, head of government जो कि होता है पीएम, और हेड ऑफ स्टेट होता है, हेड ऑफ स्टेट ये होता है प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाद्वीपों के अंतःस्थलों का वार्षिक ताप परिसर तटीय क्षेत्रों की अपेक्षा अधिक होता है, इसका क्या कारण है? क्वेश्चन नंबर 60, जो एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर होता है इंटीरियर ऑफ द कॉन्टिनेंट्स, अगर हम बात करें ये इंटीरियर जो हो गया भारत का, तो इंटीरियर ऑफ द कॉन्टिनेंट है, इसमें हाई होता है एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर। ऐसा कहा गया है स्टेटमेंट में कि जो अंतःस्थलों का वार्षिक ताप परिसर होता है, एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर होता है, ये कोस्टल के मुकाबले, ये कोस्टल जो रीजन है इसके मुकाबले यहाँ पर अधिक होता है। और इसके कारण पूछे गए, चार कारण बताए गए। भूमि और जल के बीच तापीय अंतर होता है, थर्मल डिफरेंस होता है। दूसरा है महाद्वीप और महासागरों के बीच तुंगता में अंतर होता है, variation in altitude between continents and ocean. तीसरा है अंतःस्थलों में तेज पवनों की विद्यमानता होती है, strong winds in the interior. और फोर्थ है तटों की अपेक्षा अंतःस्थलों में होने वाली भारी वर्षा, heavy rains in the interior as compare to coast. अब एक चीज बताइए, वेस्टर्न घाट पे सबसे ज्यादा बारिश होती है, काफी ज्यादा बारिश होती है, ऐसे में ये कहना heavy rains in the interior as compare to coast बिल्कुल गलत है, क्योंकि कोस्ट पे भी काफी बारिश हो रही है, वेस्टर्न घाट पे पूरे बारिश होती है, एवरग्रीन फॉरेस्ट मिलते हैं, ये गलत हो जाता है। दूसरा है presence of strong winds in the interior, interior में क्या कोस्टल रीजन में भी काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग विंड्स होती है, इसकी वजह से कोई एनुअल टेम्परेचर नहीं कम हो रहा या उस पर कोई किसी तरह का चेंज नहीं आ रहा। फिर है महाद्वीप और महासागरों के बीच तुंगता में अंतर, जो एल्टीट्यूड का वेरिएशन होता है बिटवीन कॉन्टिनेंट एंड ओशियन, ये एक कारण नहीं है एनुअल टेम्परेचर का। इसका जो सही कारण है वो है thermal difference between land and water. पानी जल्दी ठंडा होता है, जल्दी गर्म होता है, इस वजह से जो एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर है भूमि और जल के बीच में, जो इंटीरियर में कॉन्टिनेंट में हाई होता है एनुअल रेंज ऑफ टेम्परेचर, उसका कारण है ये भूमि और जल के बीच में तापीय अंतर, thermal difference between land and water. इसका जो सही आंसर है वो है केवल एक। ये क्या हो गया, इसका जो सही आंसर है वो है केवल एक, ओनली वन ओनली। इस तरह से आज की हमारी सीरीज समाप्त होती है। तब तक के लिए जुड़े रहिए Unlock GS Academy से। नेक्स्ट सीरीज में फिर मिलेंगे। इस प्रॉब्लम को भी सोल्व करना, ये क्या हो गया। चलिए धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।